गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं सभी? I hope सभी बहुत अच्छे होंगे। तो दो क्वेश्चन जो कि कम्युनिटी से जो वो क्विज की फॉर्म में पूछे थे, sum of two positive number is always, तो मैक्सिमम का सही आंसर है। और यहाँ पे एक और क्वेश्चन था जो दो ही दिन पहले पूछा था, तो इसमें पूछा था sum of two negative number is always. तो अगर आपको जो वो ये नहीं पता है कि जब दो नेगेटिव नंबर को प्लस करते हैं तो जो वो हमेशा ही नेगेटिव क्यों आता है, या जब दो पॉजिटिव नंबरों को जब वो प्लस करते हैं तो हमेशा पॉजिटिव ही क्यों आता है, ठीक है। तो आपको जो वो इसका मतलब है कि आपने नंबर लाइन को नहीं देखा ध्यान से, आपने इंटीजर नहीं पढ़े। तो चलिए आज इस वीडियो को बनाने का जो मकसद है वो यही है कि अगर आपको नंबर लाइन के बारे में, इंटीजर के बारे में, होल नंबर, नेचुरल नंबर, ये बातें नहीं पता है, इसका मतलब है आपको कुछ भी नहीं पता है, मैथ्स नहीं आता है, मैथ्स का बेस आपने अभी तक छुआ तक नहीं। तो इस छोटी सी वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे नंबर लाइन के बारे में, फिर जब आप एकदम से बताओगे कि ये पॉजिटिव या नेगेटिव क्यों आया। तो मैं व्हाइट बोर्ड ऑन करता हूँ और उस पर जो वो थोड़ा सा नंबर लाइन के बारे में बताता हूँ। तो व्हाइट बोर्ड जो वो हमारा ऑन हो चुका है, एक लाइन जो वो मैंने यहाँ पे देखिए बना ली। ये इसको मैं जो वो नंबर लाइन का नाम दे रहा हूँ। और नंबर लाइन में जब आपको बताया कि जीरो से सब कुछ स्टार्ट होगा, जीरो से आगे भी नंबर होते हैं, जीरो से पीछे भी नंबर होते हैं। जब आप सिक्स क्लास में आ जाते हैं तो आप इंटीजर के बारे में पढ़ते हैं और तभी आप जो वो माइनस वाले नंबरों के बारे में पढ़ते हैं। इंटीजर कौन कौन है? जीरो खुद एक इंटीजर है। जीरो के बाद वाले one, two, three, four and so on चलता जाएगा, चल, चलता जाएगा, ये जाएगा इन्फिनिटी तक। इन्फिनिटी का मतलब है not define, अनंत, अनगिनत, जिसकी कोई गिनती ना हो सके, वो है, ठीक है। और इसके पीछे भी तो नंबर है, minus one, minus two, minus three, जितना पीछे जाएगा माइनस का इन्फिनिटी, ये नंबर नहीं पता हमें, ठीक है। तो लास्ट नंबर तो चलो वो तो आगे आगे बढ़ता ही जाएगा, वो नहीं पता, लेकिन जितना पीछे जाएगा ना, जितना लेफ्ट साइड की तरफ जाएगा वो उतना ही छोटा हो जाएगा। इसका मतलब हुआ minus three is less than zero, yes बिल्कुल सही बात है। और जितना जो वो आगे की तरफ राइट साइड की तरफ जाएगा वो जो वो उतना ही बड़ा हो जाएगा, ठीक है, वो तो आपको पता ही है। जीरो से स्टार्ट होते हैं हमारे होल नंबर आगे की तरफ, राइट साइड की तरफ, जीरो भी साथ में, जीरो सबसे छोटा होल नंबर है। वन से स्टार्ट होते हैं हमारे natural number, one is the smallest natural number. Smallest number के साथ ही इसको काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं क्योंकि काउंटिंग भी वन से स्टार्ट होती है। तो स्मॉलेस्ट काउंटिंग नंबर या whole number, sorry natural number one हो गया। यहाँ से एक बात सीखिए, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है कि क्या, क्या सारे होल नंबर नेचुरल नंबर है? नो, जीरो नेचुरल नंबर नहीं है। लेकिन क्या सारे नेचुरल नंबर होल नंबर है? यस, सारे नेचुरल नंबर होल नंबर की कैटेगरी में आ रहे हैं। तो ऐसे क्वेश्चन जो आपसे आ, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो ये है हमारी नंबर लाइन। अब देखिए, अब जरा समझिए उन क्वेश्चन को जो मैंने अभी आपको बताया। मैं ब्लैक से बता रहा हूँ और थोड़ा सा इसको और इसका फॉन्ट जो वो बढ़ा देता हूँ।
देखिए जब नेगेटिव नंबर जो वो ये है जीरो से पिछले वाले, माइनस वन हो गया, माइनस टू हो गया। अब आपको पता है कि माइनस वन से यहाँ लिख रहा हूँ मैं ऊपर, देखिए माइनस माइनस वन से ना जब कोई चीज़ माइनस हो जाएगी और माइनस होगा, देखिए जैसे माइनस वन से माइनस हो रहा है माइनस टू, ठीक है। तो आपको इतना पता होना चाहिए कि जब दो सिंबल एक साथ आ जाए तो ब्रैकेट ओपन हुआ तो माइनस माइनस जो वो आपको पता है कि प्लस हो जाता है, तो ये बन जाएगा माइनस वन और प्लस का थ्री, ठीक है, माइनस वन प्लस का थ्री। अच्छा सॉरी सॉरी एक मिनट, मैं इस नंबर लाइन को ना हटा देता हूँ, फिर मैं बताता हूँ। माइनस मैंने लिखा देखिए माइनस वन, क्योंकि सम पूछा था ना वहाँ पे डिफरेंस नहीं पूछा है, सम पूछा है, तो मैंने यहाँ पे प्लस लगाना था और यहाँ पे लिखा माइनस टू। अब बात यह है कि क्वेश्चन में पूछा था कि sum of two negative integer, sum of two negative number, तो दोनों नेगेटिव है, देखिए माइनस वन और माइनस टू दोनों नेगेटिव है, सम मतलब दोनों को प्लस करना है तो मैंने बीच में प्लस रखा। अब देखिए माइनस वन बिल्कुल वैसे ही, अभी जब ब्रैकेट हटेगा ना माइनस प्लस माइनस क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस हो जाएगा, और माइनस, अब समझिए, अब है समझने वाली बात कि माइनस वन से जब कुछ और माइनस होगा ना तो और लेफ्ट साइड जाएगा, और लेफ्ट साइड तो सारे ही माइनस वाले हैं नंबर लाइन में, तो इसका मतलब माइनस में आएगा और माइनस की तरफ जितना वो बढ़ेगा वो तो बढ़ता चला जाएगा, जैसे दो तीन चार, तो दो में एक प्लस करना है तो ये बन जाएगा माइनस का थ्री, तो minus three is less than minus one, ठीक है, ये छोटा हो गया। और किया आपने प्लस टू और थ्री को, लेकिन लगता है हमेशा बड़े नंबर का सिंबल। अब आपको आज पता चला होगा कि माइनस सिंबल क्यों लगता है, क्योंकि माइनस वाला अगर बड़ा होगा या प्लस वाला अगर बड़ा होगा तो वो पॉजिटिव नंबर की तरफ चला जाएगा, जीरो से आगे चला जाएगा, और जब नेगेटिव वाला बड़ा होगा तो माइनस में चला जाएगा। तभी बोलते हैं कि बड़ा बड़े नंबर के साथ जो सिंबल होता है वही लास्ट में लगता है, ठीक है। और पॉजिटिव नंबर वो तो सीधी सीधी बात है, जीरो के आगे वाले नंबर है वन टू, ये पॉजिटिव नंबर है, इनको प्लस करेंगे तो आगे ही जाएंगे, आगे जो वो पॉजिटिव ही होंगे। तो हमारा जो क्वेश्चन था, देखिए ध्यान से, हमारा एक क्वेश्चन था sum of two negative number, तो नेगेटिव नंबर तो नेगेटिव ही होगा हमेशा, तो नेगेटिव जो वो बिल्कुल सही आंसर है, 84% ने सही आंसर किया है। यहाँ पे एक्सप्लेन भी मैंने कर दिया था, एक क्विज की फॉर्म में था कि कैसे जो वो माइनस फाइव आया, देखिए माइनस टू मतलब एक एग्जाम्पल दिया था, और बाकी सभी नेगेटिव नंबर को जब आप प्लस करोगे ना नेगेटिव में ही आएगा, ठीक है। हालांकि बहुतों ने आंसर गलत भी बताया है, यहाँ पे, यहाँ पे लिखा नहीं है कि कितनों ने बताया है, कितनों ने आंसर दिया है। हाँ पिछले वाले में देखिए, इसमें ये मैंने वो सिक्स डेज एगो पहले पूछा था, छः दिन पहले, इसमें 111 ने जो आंसर किया है पॉजिटिव, जो वो बिल्कुल सही आंसर है, 91% ने सही आंसर किया है। Sum of two positive, positive तो पॉजिटिव रहेगा, ठीक है। तो आ, इस बात को जब आपको समझना पड़ेगा थोड़ा सा इंटीजर के बारे में, जब आप सीखे तो ही जो वो आगे आप कैलकुलेशन कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो बताइए आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you and have a nice day.